हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अपनी एग्जाम्स की तैयारियों में लगे हुए होंगे। तो जैसा कि मैंने आपको कल भी कहा था, हम जो है यहाँ पे इस इन इस चैनल पर आपकी CTET SST CTET SST paper 2 की कंप्लीट तैयारी करवाएंगे। आपकी जो सिक्स टू एट्थ क्लास की NCERT है उसको कम्प्लीटली आपकी एमसीक्यू से कवर कराया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आज हम इस सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें आपका पहले हम हिस्ट्री हिस्ट्री बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इन CTET में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है हिस्ट्री, ठीक है। तो सबसे पहले हम हिस्ट्री करेंगे सिक्स टू एट्थ क्लास तक, उसके बाद जो है बाकी की आपकी वीडियोज़ जो आपकी ज्योग्राफी और पॉलिटी की होंगी वो भी आपको करवाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है सामाजिक विज्ञान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो CTET SST paper 2 को क्लियर करना चाहते हैं, किसी वजह से अब तक नहीं कर पाए थे, तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो अगर आप तक, जैसे कि कल भी मैंने आपको बताया था कि आपको जो NCERT बुक्स हैं वो रीड करनी है बहुत ही अच्छे से थॉरोली, मैंने आपको कल भी कहा था, इससे पहले भी कहा था। तो अगर अभी तक भी आपने मार्केट से इन बुक्स को परचेज़ नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए अगर आप पेपर पास करना चाहते हैं तो, क्योंकि जो ये बुक्स हैं ये ना सिर्फ आपको CTET में काम आने वाली हैं, जब आग, आगे आप जो है वो TGT और PGT की तैयारी करेंगे ना, जब फाइनल एग्जाम अपना देंगे CTET के बाद, तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि तब भी आपने परचेज करनी करनी पड़ेगी परचेज, ठीक है। तो आप अभी कर लीजिए तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा इससे। तो चलिए यहाँ पे अब जो है हम पहले हिस्ट्री कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये जो सिक्स क्लास की NCERT है इसमें हम वो कंप्लीट करेंगे। ये सिक्स क्लास की NCERT के एमसीक्यूज जो है वो एक, ये उसका फर्स्ट पार्ट है, ये दो से तीन पार्ट इसके बन सकते हैं, क्योंकि काफ़ी इसमें हर एक लाइन जो है, क्योंकि आपने देखा होगा जो CTET SST के पेपर आते हैं उसमें बिल्कुल लाइन टू लाइन चीज़ें आती हैं, है ना, आपने देखा होगा। तो वो चीज़ें कवर करने में थोड़ा जो है वो वीडियोज़ अगर आप अच्छे से करेंगे तो वो उसमें टाइम लगेगा, है ना। तो दो तीन वीडियोज़ इसकी बन सकती हैं अगर आपको पूरी तैयारी करनी है अच्छे से। तो अगर आप के पास टाइम बहुत कम है और आप जो है बुक्स को पूरा कंप्लीट नहीं पढ़ सकते तो आप इन वीडियोस को देख लेंगे तो आपको उससे भी बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा, आप पेपर ज़रूर से क्लियर कर जाएंगे। तो चलिए, और अब तक आपने जो है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको CTET SST के साथ साथ आगे TGT और PGT SST के जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं उनकी प्रिपरेशन कंप्लीट करवाई जाएगी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे एक छोटा सा इंट्रो, छोटी सी बात आपसे शेयर करना चाहती हूँ। देखिए, आप कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, चाहे वो NCERT है या कुछ और है, ठीक है, तो आपने आप कम्प्लीटली ए टू जेड तो सब कुछ नहीं पढ़ सकते, सब कुछ याद नहीं कर सकते। तो हमें क्या करना होता है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उन पर फोकस करना होता है कि क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं उन पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि हमारी बुक है हमारे अतीत, इसमें क्या कब हुआ, कैसे हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, ये वाली चीज़ें हम पढ़ेंगे, ठीक है। लोग क्या खाते थे, क्या पहनते थे, कैसे घरों में रहते थे, क्या काम करते थे, ठीक है, कब उन्होंने जो है कृषि करना स्टार्ट किया, फसलें बनाना जो है वो उगाना स्टार्ट किया, और मिलजुल के कब रहना स्टार्ट किया, तो इस तरह से, या फिर जो कौन सा शहर है किस नदी के किनारे स्टार्ट हुआ है, और जो आपके व्यापार के केंद्र होते हैं वो कौन से होते हैं, आयात निर्यात, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ठीक है, तो हम जो है इन चीज़ों को फोकस करेंगे। और फिर आप अगर प्रीवियस ईयर भी उठा के देखेंगे तो उसमें इन्हीं चीज़ों के आसपास जो है वो क्वेश्चंस घूमते हैं और उन्हीं चीज़ों का जो है वो पॉइंट्स में देते हैं, और हमें कई बार कन्फ्यूजन होती है जब हम ढंग से नहीं पढ़ते। ठीक है, तो इस तरह से जो है यहाँ पे हम क्वेश्चंस को करेंगे और आप जो है यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। और जब हमारी ये सिक्स क्लास की NCERT जो है कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद मैं आपको मैप की सहायता से भी जो है आपकी रिवीजन कराऊंगी और चीज़ें जो है आपको रिवाइज भी हो जाएंगी और आसानी से रिकॉल हो पाएंगी जब भी आप नेक्स्ट टाइम आपके एग्जाम में चीज़ें आएंगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, वह कौन सी पहाड़ियाँ हैं जहाँ प्रारंभिक खेती के साक्ष्य मिले हैं? ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। तो सुलेमान और किरथर की पहाड़ियाँ हैं जो, ये मैप भी है, यहाँ पर जो है प्रारंभिक खेती के हमें साक्ष्य मिले हैं। कहाँ है, कौन सी जगह पर हैं ये? ये हैं आपके पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। ठीक है, अफगानिस्तान के बीच, इन दोनों के बीच में हैं ये पहाड़ियाँ, ये भी आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका प्रारंभिक पशु जिन्हें पालतू बनाया गया। तो भेड़, बकरी, गाय और बैल प्रारंभिक पशु थे जिन्हें पालतू बनाया गया। और सबसे पहला कौन सा था, अगर फर्स्ट पूछा जाता है तो वो है आपका डॉग यानी कि कुत्ता। नेक्स्ट है आपका थर्ड, उत्तर पूर्व में सबसे पहले चावल कहाँ उगाया गया या कहाँ उपजाया गया? ठीक है, तो इस क्वेश्चन को घुमा के पूछा जा सकता है कि विंध्या, भारत के विंध्या पहाड़ियों में कौन सी फसल को उगाया गया या कौन सी फसल के साक्ष्य मिले हैं, तो कौन सी उगाई गई थी? चावल। नेक्स्ट, जब एक छोटी नदी बड़ी नदी में मिल जाती है तो क्या कहलाती है? उसकी सहायक नदी, नदी कहलाती है। जो सिंधु नदी है उसकी बहुत सारी सहायक नदियां हैं, ये आप हड़प्पा सभ्यता आगे पढ़ेंगे, आगे देखेंगे तो उसमें बहुत सारे हैं ऐसे। आगे है आपका पांडुलिपि क्या थी, यह किस पेड़ की छाल से बनती थी? ये भी क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है। और इसमें क्या करते हैं, ये तीन या चार पॉइंट दे देंगे और उसमें से बोलेंगे कि कौन सा गलत है या कौन सी इसकी विशेषता नहीं है। ठीक है, इसलिए मैंने जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो साथ में भी लिखी हैं। तो ये जैसे हमारे आजकल तो पेजेस होते हैं, हम पेज पे लिखते हैं, है ना, कागज़ के पेज होते हैं, इन पे लिखते हैं, तो उस टाइम पे ये चीज़ें नहीं होती थी। तो जो पांडुलिपि होती है एक तरह का पृष्ठ था जो पेड़ की छाल से बनाया जाता था। और आपसे पूछते ये हैं कि कौन सी पेड़ की छाल से बनाया जाता था, तो जो पेड़ की छाल से बनाया गया पृष्ठ है पांडुलिपि जो है वो, कि ये जो पेड़ होते थे हिमालय क्षेत्र में मिलते थे और पेड़ का नाम होता था भुर्ज। भुर्ज नामक पेड़ की छाल से पांडुलिपि जो है वो तैयार की जाती थी। नेक्स्ट है, पांडुलिपि अधिकांशतः कहाँ से प्राप्त हुई हैं? ठीक, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, मंदिरों और विहारों से जो है हमें पांडुलिपियां सबसे ज़्यादा प्राप्त हुई हैं।
इसके बाद है अतीत में बनी और प्रयोग में लाई गई वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति कहलाता है। क्या कहलाता है? पुरातत्वविद। ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसको ऐसे घुमा के भी पूछ सकते हैं कि पुरानी चीज़ों का अध्ययन करते हैं या फिर मन को या फिर स्क्रिप्ट को पढ़ते हैं, इन सब चीज़ों को ऐसे दो तीन नाम दे देंगे और उनको क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? पुरातत्वविद कहते हैं। इसके बाद आपका है नेक्स्ट, पाठ्य पुस्तक हमारे अतीत में, अतीत शब्द, अतीत शब्द का बहुवचन में प्रयोग किया गया है क्यों? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं इसमें। तो यहाँ पे जो अतीत है, हमारे अतीत बोला गया ना, हमारा, हमारे अतीत, हमारे अतीत अपने आप में क्या शब्द है? बहुवचन है। तो बहुवचन शब्द का प्रयोग क्यों किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा क्योंकि हर समूह के लिए अतीत के मायने जो हैं वो अलग-अलग थे। अगर आपने NCERT पढ़ी है तो एज इट इज़ उसमें ये लाइन दी गई है जो आपकी वो सही मानी जाएगी। नेक्स्ट है आपका कृषि का आरंभ कब हुआ? कृषि का आरंभ हुआ आपका 8000 वर्ष पूर्व, 8000 साल पहले कृषि का आरंभ हुआ था। मगध राज्य किन नदियों के किनारे बसा था या किन नदियों, ये यहाँ से ये भी पूछ सकते हैं, गंगा और सोन नदी के आसपास कौन सा बड़ा राज्य था? तो कौन सा था? मगध था। अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सेवेंथ क्लास में काफ़ी डिटेल में दिया गया है। नेक्स्ट है प्राचीन काल में आम बोलचाल की भाषा कौन सी थी? तो कौन सी थी? प्राकृतिक थी। नेक्स्ट, भरत नाम का प्रयोग कहाँ रहने वाले लोगों के समूह के लिए किया जाता था? तो उत्तर पश्चिम यानी कि भारत के उत्तर पश्चिम में जो लोग रहते थे उनका प्रयोग जो है वो भरत के लिए किया जाता था, भरत नाम से किया जाता था। और उसके बाद है ऋग्वेद किस भाषा में लिखित है? संस्कृत में लिखा हुआ है, या आप इसको अगर कई बार वैदिक संस्कृत भी आ सकता है तो आप वैदिक संस्कृत टिक करेंगे। किसके शासन काल में सबसे अधिक अभिलेख लिखे गए? तो अशोक के शासनकाल में जो है वो हम सबसे अधिक जो है वो अभिलेख हमें देखने को मिलते हैं। आगे ये सारी चीज़ें डिटेल में है, अभी ये सिर्फ स्टार्टिंग के जो भी आपके चैप्टर्स हैं उसमें इतना ज़्यादा कुछ नहीं है, तो आगे ये डिटेल में आएंगी चीज़ें। उसके बाद है ईसा मसीह, सॉरी ईसाई धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो ईसा मसीह, यहाँ पे आप एक चीज़ और समझ लीजिए अगर किसी को नहीं पता, एडी जो होता है ना, एडी किसे कहते हैं? एक बार एक क्वेश्चन आया था, अभी कुछ टाइम पहले ही आया था शायद, कि 2021 को आया था शायद, 2021 को एडी में कैसे, नहीं सॉरी, कर, कैसे लिख सकते हैं, 2021 को और कैसे लिखते हैं, ठीक है। एक बिफोर क्राइस्ट होता है ना हमारा, बिफोर क्राइस्ट होता है और एडी होता है हमारा, तो 2021 को और कैसे लिखते हैं? तो नीचे ऑप्शंस में था 2021 बीसी, 2021 एडी या 2021 ऐसे करके और भी ऑप्शन थे, तो 2021 एडी, ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे कि 2021 एडी, तो 2021 को यानी कि हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका रोसेट्टा क्या है? तो ऐसे जो प्रश्न हैं जब आप बुक पढ़ेंगे साइड में बॉक्सेस बने होते हैं ब्लू कलर के, वो ज़रूर से देख लें, वो ये उन्हीं में से प्रश्न हैं। रोसेट्टा क्या है? मिस्र के उत्तरी तट पर एक कस्बा है जिसका नाम क्या है? रोसेट्टा है। गंगा के दक्षिण में विशाल प्राचीनतम राज्य कौन सा था? देखो मैंने ऊपर आपको बताया था कौन सा था, मगध था, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इंडस को किस भाषा में सिंधु कहा जाता है? तो संस्कृत भाषा में जो है इंडस को सिंधु कहा जाता है। भारत के प्रमुख पुरास्थल कौन कौन से हैं? तो कौन कौन से हैं आपके? भीमबेटका, हुंसगी और कुरनूल की गुफाएं। ये सभी जो चीज़ें हैं मैं आपको बाद में मैप में मैप में भी जो है वो शो करूंगी, तो ये कई बार इनकी करंट लोकेशंस भी पूछी जाती हैं, ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आरंभिक गांव कौन सा है? तो कौन सा है हमारा? इमाम गांव जो है NCERT के अकॉर्डिंग हमारा प्रारंभिक गांव माना जाता है आरंभिक। जहां लोग, 21वां प्रश्न है आपका, जहां लोग पत्थरों से औजार बनाते थे उन स्थलों को क्या कहते हैं? उद्योग स्थल। क्या कहते हैं उनको? उद्योग स्थल। एज it is NCERT में से है। नेक्स्ट है आपका भीमबेटका कहाँ स्थित है? तो आधुनिक मध्य प्रदेश में आपका भीमबेटका है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है प्रश्न। नेक्स्ट, पाषाण औजार का निर्माण किन तकनीकों से किया जाता था? तो दो तकनीकें थी मेन जो थी, पत्थर से पत्थर टकराना और दबाव शल्क की तकनीक। ऐसे पूछा जा सकता है आपका कि निम्न में से किन तकनीकों का जो है वो किन तकनीकों से औजार बनाए जाते थे, और आपके ऑप्शन में तीन चार डाल देंगे और ऐसे पूछ देंगे ए बी, बी सी या सी डी, कुछ ऐसा सा पूछ देंगे, ठीक है। तो पत्थर से पत्थर टकराना और दबाव शल्क की तकनीक, ये दो तकनीकें थी जिनसे औजार बनाए जाते थे। चौबीसवां है आपका कुरनूल गुफा से किस चीज़ के अवशेष मिले हैं? तो किस चीज़ के मिले हैं? राख के अवशेष हमें कुरनूल गुफा से प्राप्त हुए हैं। पच्चीसवां प्रश्न है आपका, मानव इतिहास की निन्यानवे प्रतिशत कहानी किस युग में घटित हुई? तो हम तीन जो है वो युगों में इतिहास को पढ़ते हैं, आपका पूरा पाषाण, ठीक है, मध्य पाषाण और नवपाषाण, तीन है। तो जो पूरा पाषाण है वो सबसे ज़्यादा लंबा था, 20 लाख साल से लेके 12,000 साल पहले तक की जो कहानी है उसे हम पूरा पाषाण काल के नाम से जानते हैं। तो निन्यानवे प्रतिशत जो घटनाएं हैं वो इसी काल में घटी हैं, ठीक। नेक्स्ट है आपका, पर्यावरण में बदलाव किस काल में मिलते हैं? तो कौन से काल में जो है वो अचानक जो है जलवायु में, या इसको ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जलवायु में अचानक परिवर्तन कब आने शुरू हुए, क्योंकि जो ये वर्ड है ना जलवायु में परिवर्तन, ये आपकी NCERT में मेंशन है। तो मेसोलिथिक यानी कि मध्य पाषाण काल में, यानी कि 12,000 से 10,000 साल पहले तक जो है वो आपको पर्यावरण में अचानक बदलाव देखने को मिलेंगे, जंगल और घासें जो है वो पनपने लगेगी और जो है जलवायु में परिवर्तन होगा। तो ये चीज़ है यहाँ पे। नेक्स्ट है, इसके अलावा हाँ यहाँ पे देखो ये वाला जो काल था आपका मध्य पाषाण काल, इसे माइक्रोलिथिक या लघु पाषाण काल भी कहते हैं। और इस टाइम पे जो मछली है वो महत्वपूर्ण सोर्स बन गई थी किस चीज़ का, भोजन का। ठीक, अभी तक कृषि चल रहा था तो अब जो मछली भी है वो महत्वपूर्ण भोजन बन गई थी। नेक्स्ट है आपका नवपाषाण युग की शुरुआत कब से मानी जाती है? तो दस हजार वर्ष पूर्व, दस हजार वर्ष पूर्व से आपकी नवपाषाण की, ये तीनों आप याद रखेंगे। मैं आपको एक बार बता देती हूँ, जो आपका पूरा पाषाण है वो तो है आपका बीस लाख साल पहले से बारह हजार साल पहले तक का, ये आपका पूरा पाषाण है। मध्य पाषाण जो है आपका वो है बारह हजार से दस हजार साल पहले के बीच का, ठीक है। उसके बाद है आपका नव पाषाण, नव मतलब नया, यानी कि नव पाषाण जो है आपका वो है आपका दस हजार साल पहले का। तो ये तीनों भी इम्पॉर्टेंट है, ये भी कई बार पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट है आपका शैल चित्र कहाँ मिले हैं? तो जो शैल चित्र मिले हैं वो आपके मिले हैं मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं में। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 29 है, भारत में शुतुरमुर्ग किस युग में होते थे? तो ये भी NCERT में से है, तो ये पूरा पाषाण युग में होते थे। और इसके अलावा ये भी पूछ सकते हैं कि कहाँ से इसके अवशेष मिले हैं या इनसे क्या बनाया जाता था, तो महाराष्ट्र में इसके अवशेष मिले हैं। और इसके अंडों से मन, मनके बनाए जाते थे। मनके और छोटे छोटे बीड्स होते हैं या जो आभूषण जैसी चीज़ें होती हैं उस टाइप की चीज़ें बनाई जाती थी। और जो अधिकांशतः औजार हैं वो चूने से बनाए जाते थे इस काल में। नेक्स्ट है आपका स्थायी रूप से मानव ने बसने की प्रक्रिया का आरंभ कब किया? मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ, जो क्वेश्चंस यहाँ पे बताए जा रहे हैं आपको सभी बहुत इंपॉर्टेंट हैं और साथ में आप इनको गूगल वगैरह से चेक ना करें, क्योंकि जो CTET या DSSSB कोई भी पेपर बनाती है उनका जो बेस होता है ना, या फिर जो वो मान्यता होती है वो DSSSB या फिर जो भी आपका CTET होता है वो उनकी जो मानते हैं वो डेट्स वगैरह वो मानते हैं NCERT की, ठीक है, NCERT की। तो आप जो है इनको ना गूगल वगैरह से चेक ना करें क्योंकि उसमें आपको कुछ ना कुछ अलग पाएगी, लेकिन हमारी NCERT जो है उसी को मान्यता होती है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है ये सारे प्रश्न और उत्तर उनके उसी के अकॉर्डिंग है, ठीक है। चलिए, तो स्थायी रूप से मानव ने बसने की प्रक्रिया कब शुरू की थी? तो बारह हज़ार साल पूर्व जो है वो स्टार्ट हो गई थी। कौन सा काल था ये, दस हज़ार से बारह हज़ार साल पहले वाला, मध्य पाषाण, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीनतम फसलें कौन सी थी? गेहूं और जौ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। चार दे देंगे या आ, उसमें एक गेहूं या फिर एक जौ डाल देंगे, पूछेंगे कौन सी है, या फिर दोनों भी ऑप्शन में हो सकती हैं तो ए और बी ऐसे करके दे देंगे, ठीक है। और उसके अलावा पहला पालतू जानवर कुत्ता था, इसके बाद भेड़ बकरी और गाय सुअर जो है ये भी इनको पालने लगे थे। इसके बाद नेक्स्ट है आपका गर्तवास क्या था? गर्तवास किसे कहते हैं? गड्ढों के नीचे बनी सीढ़ी सीढ़ियों में उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी होती थी। गर्तवास होता था असल में, यहाँ पे थोड़ा ये मिस मिस्टेक हो गई है। गर्तवास होते थे कि ज़मीन के नीचे, जैसे मान लीजिए ज़मीन है हमारी, ठीक है, ये बेस है हमारा, ज़मीन है, ज़मीन के नीचे घर बने होते थे, बेसमेंट टाइप कह सकते हैं आप, जिसमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी होती थी। जिसमें उतरने के लिए क्या होती थी? सीढ़ियाँ भी होती थी, और उनको हम क्या कहते थे? गर्तवास कहते थे। और जिसके साक्ष्य हमें कहाँ से मिले हैं? कश्मीर के बुर्जहोम से मिले हैं। यहाँ पे ये करते हैं आप CTET वाले एक क्वेश्चन के चार लाइनें दे देंगे आपको और बता देंगे इनमें से क्या चीज़ें नहीं थी। तो ये ज़मीन के नीचे होते थे, इसमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी और इसके साक्ष्य जो है वो कश्मीर में बुर्जहोम में मिले हैं हमें। नेक्स्ट है आपका मेहरगढ़ में किस प्रकार के घरों के अवशेष मिले हैं? तो मेहरगढ़ में जो मिले हैं वो मिले हैं चौकोर और आयताकार घरों के अवशेष। नेक्स्ट, मृतकों के साथ बकरी को दफनाने के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? ये भी हमें मिले हैं मेहरगढ़ से। इसके साथ और भी चीज़ें थी, या आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि मेहरगढ़ में जो मृतक के वो मिले हैं या फिर जो कब्रें वगैरह होती हैं उसमें किस जानवर को दफनाया गया है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं। तो बकरी को दफनाया गया था। और भी चीज़ें जो मृदभांड वगैरह इनके बर्तन वगैरह होते थे ये भी दफनाए जाते थे साथ में। नेक्स्ट है खरल और, और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण कहाँ से मिले हैं? तो इसका है सही उत्तर आपका दाउजली हेडिंग से। ये ब्रह्मपुत्र नदी जो कि घाटी है उसमें स्थित है और चीन और म्यांमार जाने वाला रास्ता है। तो इसमें तीन चीज़ें आ गई, इसको कैसे भी घुमा के वो पूछ सकता है, ठीक है, या ये भी पूछ सकता है कि ब्रह्मपुत्र नदी घाटी में जो स्थित है जगह वो कौन सी है, तो दाउजली हेडिंग है जहाँ से क्या मिला है, खरल और मूसल मिला है, और ये रास्ता कौन सा है, चीन और म्यांमार जाने वाला रास्ता है। नेक्स्ट, जेडाइट पत्थर कहाँ से आयात होता था? तो चीन से होता था, क्योंकि यहीं पे इसके आसपास साक्ष्य भी मिले थे। क्वेश्चन नंबर 37, मेहरगढ़ में बस्ती का आरंभ कब हुआ? तो मेहरगढ़ में जो बस्ती का आरंभ हुआ है वो है हुआ है 8000 साल पहले। चिरांद वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? तो मैंने आपको पहले भी बताया था जो पुरास्थल हैं हमारे उनकी वर्तमान में किस राज्य में है, कहाँ पे है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जो चिरांद है आपका वो है बिहार में। नेक्स्ट है गुफकराल किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका कश्मीर में है। इसी तरीके से जो भीमबेटका है वो आपका है एमपी के अंदर, यानी कि मध्य प्रदेश में, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। नेक्स्ट, हड़प्पा सभ्यता के शहरों का निर्माण कब हुआ? तो जो हमारी ये सभ्यता थी जिसके बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, ये इसकी शुरुआत हुई थी, ये टाइम पीरियड याद रखेंगे, सैंतालीस सौ या चार हज़ार सात सौ साल पहले जो है वो इसकी शुरुआत हुई थी।
नेक्स्ट है, विशाल स्नानगृह कहाँ मिला? तो विशाल स्नानगृह हड़प्पा सभ्यता में हमें मोहनजोदाड़ो में यानी कि मोहनजोदड़ो में मिला है और इसके रिसाव को रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत को चढ़ाया गया था। यहाँ पे आपको मोहनजोदड़ो की विशेषताएं या इसके बारे में लिखी चार बातें दे देंगे और आपको गलत बात, जो गलत विशेषता होगी वो आपको बतानी होगी, ठीक है। तो स्नानगृह भी यहीं से मिला था। इसके अलावा नेक्स्ट है आपका अग्निकुंड कहाँ से मिले हैं? अग्निकुंड आपका कालीबंगा और लोथल से मिला है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े बड़े भंडार गृह भी मिले हैं। तो नेक्स्ट है आपका, तो इससे क्या हमें पता चलता है कि ये व्यापार स्थल भी रहे होंगे, है ना। तो इस तरह से वो जो है वो चीज़ें लिंक करके भी दे सकता है। ओके, नेक्स्ट है आपका हड़प्पा सभ्यता के बाट किस पत्थर के बने होते थे? तो ये चर्ट नामक एक पत्थर था, उसके बने होते थे और यहाँ की जो मोहरें थी वो आयताकार थी और जिन पे जानवरों के चित्र बने हुए होते थे। नेक्स्ट है, ये भी बहुत बार पूछा गया है और डी ट्रिपल एस में भी पूछा गया है, ये CTET के साथ साथ आपका डी ट्रिपल एस बी में भी पूछा गया है। कढ़ाईदार वस्त्र पहने व्यक्ति की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये मूर्ति जो है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो से रिलेटेड क्वेश्चन आपका आना ही आना है, आपको ऊपर लिख के दे देंगे और चार चीज़ों में से एक गलत गलत बतानी होगी। तो ये मूर्ति भी जो है वो वहीं से मिली है। कपड़े के टुकड़े, चांदी के फूलदान के अवशेष, ये सभी जो चीज़ें हैं वो मोहनजोदड़ो से हमें मिली हैं। नेक्स्ट है आपका मेहरगढ़ में कपास की खेती कब होती थी या कब शुरू हुई थी? ठीक है, या कब होती थी? तो सात हजार साल पहले जो है वो मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। फेयंस, फेयंस क्या था या फियांस का था क्या था? ये बालू और स्फटिक पत्थर व गोंद का मिश्रण था जिससे कि ये सारी चीज़ें बनाई जाती थी, जैसे मन के, चूड़ियाँ, बाले, छोटे बर्तन आदि बनाए जाते थे। नेक्स्ट है आपका तांबे का आयात कहाँ से होता था? तांबे का आयात होता था आपका राजस्थान से, ओमान से भी होता था। टिन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात आपका कर्नाटक से किया जाता था। तो ये तांबे का राजस्थान और सोने का कर्नाटक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता के नगरों का अंत कब शुरू हुआ? तो क्या हुआ और कब अचानक से शुरुआत इसकी कब हुई थी? आपकी सैंतालीस सौ साल पहले और उनतालीस सौ साल पहले जो है इसकी अंत की शुरुआत हो गई थी। ठीक है, माना जाता है कि उसके बाद ये धीरे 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 जो है वो डिक्लाइन होता चला गया। नेक्स्ट है आपका लोथल महत्वपूर्ण शहर क्यों था? तो क्यों था ये? क्योंकि एक बंदरगाह था, व्यापार का केंद्र था, कीमती पत्थर वगैरह मिलते थे यहाँ पे, कच्चा माल उपलब्ध होता था, इसीलिए और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। ठीक है, तो ये इसीलिए आपका जो है वो मेन जो है ये बंदरगाह था। ठीक है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट था। कहाँ पे है लोथल आपका? लोथल है आपका गुजरात में। जब मैं मैप कराऊंगी तो ये सारे आपको जगह बता।
हड़प्पा सभ्यता का कौन सा नगर तीन भागों में बटा था? तो जो तीन भागों में बटा हुआ था आपका वो था धोलावीरा। लेकिन जो हड़प्पा सभ्यता के ज़्यादातर नगर थे वो दो भागों में बटे होते थे। पश्चिमी भाग जो होता था वो ऊंचाई पे बना होता था और जो पूर्वी हिस्सा होता था वो निचले इलाके में होता था। तो जो ऊंचाई वाला भाग था उसे पुरातत्वविद या जो भी हमारे इतिहासकार हैं उन्होंने नगर दुर्ग कहा है और जो निचला नगर निचला हिस्सा होता था उसे निचला नगर कहते थे। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, ये डिवीजन होता था एक तरीके से। तो तीन जो भाग मिले हैं वो हमें धोलावीरा में मिले हैं, ये नाम भी आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा अभी आपके मैंने स्टार्टिंग के जो फोर चैप्टर्स हैं उनके एमसीक्यूज़ को कंप्लीट करा दिया है इस वीडियो के अंतर्गत। अब जो है आगे जब मैं आपकी इसकी रिवीजन कराऊंगी तो मैं मैप की सहायता से आपको समझाऊंगी, क्योंकि मैप से आप जो है आपको चीज़ें रिकॉल होंगी, अच्छे से आप चीज़ों को दोबारा से रिकॉल करके याद कर पाएंगे। ठीक है, क्योंकि अभी मैं साथ के साथ बताती तो आप जो है वो देख लेते, लेकिन जैसे दोबारा हम जब चीज़ों को पढ़ते हैं तो हमें अच्छे से चीज़ें याद होती हैं। ठीक है, तो आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब जो है इसके साथ साथ आपकी पार्ट टू बनेगा, जो आपका इसका पार्ट सेकंड बनेगा, उसमें आपको सिक्स क्लास की जो NCERT है हिस्ट्री की आपकी, उसको कंप्लीट करा दिया जाएगा। साथ में आपके प्रीवियस ईयर की भी प्रिपरेशन चल रही है, उसकी वीडियोज़ भी बन रही हैं, वो भी आपको करवाएंगे। प्रीवियस ईयर करके बहुत फ़ायदा आपको मिलेगा। जब आप प्रीवियस ईयर करते हैं तो आपको पता चलता है कि क्वेश्चंस जो हैं वो किस तरह से फॉर्म होते हैं, किस तरह से बनते हैं, कैसे हमें जो है वो आंसर को ऑप्ट करना है, कैसे हम जो है किन किन मेथड से जो है हम नए तरीकों से क्वेश्चंस को जो है आंसर को टिक करते हैं। आजकल जो है हम जो क्वेश्चंस आते हैं वो ज़्यादातर आपके तीन में से जो होता है ना कि आप सिंगल डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते, थोड़ा सा जो है घुमा फिरा के, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड या फिर थोड़ा सा जो एप्लीकेशन बेस्ड होते हैं क्वेश्चन उस टाइप से आते हैं। ठीक है, उनकी प्रैक्टिस भी हम करेंगे आगे जाके। तो आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें अगर आप जो है वो S C TET S S T का आप पेपर क्लियर करना चाहते हैं और आगे TGT एंड PGT की तैयारी करना चाहते हैं। ठीक है, thank you so much.